प्रेप के लिए मैं कर रही थी लाई लेट नाइट स्टेडी लेट नाइट स्टेडी के लिए मेरा सपोर्ट सिस्टम था हाई अन्विंस कोफी येस यू हर्द राइट तो चलिए मैं आप लोगों को भी इंट्रोड्यूस करवाती हूं मेरे फेवरेट ब्रैंड के कोफी से सो ये बहुत ही प्यारी सी पैकेजिंग में आया था तो लेट्स अन्बॉक्स इट तो इसके अंदर में को मिले थे दो फ्लेवर के कोफी दे फर्स्ट वन वाज एक्सप्रेसो एंड थे सकेंड वन वाज हेजलनट वैसे तो ये आपको चार फ्लेवर में एविलेबल है एक्सप्रेसो, हेजलनट, आईरिस एन मोका बट मैंने एक्सप्रेसो और हेजलनट फ्लेवर में ओटे करा था इनके साथ ही मुझे रिसीव हुआ था एक बहुत ही प्यारा सा ब्लैक कलर का हाई ओन बीन्स इनेमल मग और एक कॉफी फ्रोदर ये सारी चीज़े आपको हाई ओन बीन्स के ओफिसियल वेबसाइट एमेजॉन या फिर फ्लिप कार्ट पर भी एविलेबल है तो चलिए देखते हैं मैं अपनी फेवरेट कॉफी कैसे रेडी करती हूँ सबसे पहले मैंने हाई ओन बीन्स के कॉफी मग में एक टीस्पून कॉफी डाला, एक टीस्पून सूगर डाला और एक टीस्पून लुक वार्म वाटर डाला फिर मैंने हाई ओन बीन्स के कॉफी फ्रोदर की हेल्प से इसे अच्छे से फेट लिया एज यू कें सी बहुत ही कम टाइम में ये कॉफी बहुत ही फ्रॉदी और बहुत ही जहागदार बन चुकी है अब मेरी कॉफी रेड़ी है अब मुझे इसमें सिर्फ मिल्क एड़ करना है तो चलिए वो भी जल्दी से कर लेते हैं अब मेरी कॉफी बिल्कुल पीने के लिए बनके रेड़ी हो चुकी है तो आप लोगों ने देखा न इससे बनाना कितना आसान था तो जाए फटाफट और कीजिए और गिव इट ट्राइ तब तक मैं अपनी फेवरेट कॉफी इंजॉई करती हूँ ओके टाटा बाबाई टेक केर लव यू ओर